Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 2 सितंबर 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि पुरुषों की भाला फेंक एफ सिक्सटी फोर श्रेणी में टोक्यो पैरालंपिक में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो इसका सही जवाब था सुमित अंतिल। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि भारत में राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब था 30 अगस्त। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। किस देश की वैक्सीन वैज्ञानिक डॉक्टर फिरदौसी कादरी ने प्रतिष्ठित रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 जीता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, बांग्लादेश। तो एक बांग्लादेशी वैक्सीन वैज्ञानिक डॉक्टर फिरदौसी कादरी इस साल के रमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वालों में शामिल हैं। इस पुरस्कार को नोबेल पुरस्कार का एशियाई संस्करण माना जाता है। यह तस्वीर में देखिए, अन्य चार विजेता हैं। मोहम्मद अमजद साकिब को पाकिस्तान में सबसे बड़े माइक्रो फाइनेंस संस्थान की स्थापना के लिए सम्मानित किया गया है, जो गरीबों को ब्याज मुक्त ऋण देता है। मानवतावादी कार्यकर्ता स्टीवन मुंसी दक्षिण पूर्व एशिया विस्थापित दक्षिण पूर्व एशिया शरणार्थियों को उनके जीवन के पुनर्निर्माण में मदद करने के लिए। Documentary production group watch dog Indonesia को इंडोनेशिया में कम रिपोर्ट किए गए मुद्दों को उजागर करने के लिए पत्रकारिता का उपयोग करने के लिए। रॉबर्टो बेलोन को अपने साथी मछुआरों के आजीविका के तटीय जीवन और उस पारिस्थितिकी तंत्र को बदलने में मदद करने के लिए जिस पर वह अस्तित्व के लिए निर्भर है। यहाँ पर एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की बात करें तो फिलीपींस के दिवंगत पूर्व राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे के सम्मान में स्थापित पुरस्कार एशिया का प्रमुख पुरस्कार है। बात करें यहाँ पर बांग्लादेश की तो इसकी कैपिटल है ढाका, करेंसी है बांग्लादेशी टका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों की ऊंची कूद टी सिक्सटी थ्री स्पर्धा में रजत पदक किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है option number B, Mariyappan Thangavelu. तो मरियप्पन थंगावेलु और शरद कुमार ने पुरुषों की ऊंची कूद टी सिक्सटी थ्री स्पर्धा में क्रमशः रजत और कांस्य पदक जीता। मरियप्पन ने 1.86 मीटर का रिकॉर्ड बनाया और शरद कुमार ने 1.83 के प्रयास से कांस्य पदक जीता। यह तस्वीर में देखिए, इसके साथ पैरालंपिक में भारत की पदक तालिका में अभूतपूर्व 10 पदक शामिल हो गए हैं। भारत ने अब तक 2 स्वर्ण, 5 रजत और 3 कांस्य पदक जीते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अफ्रीकी मूल के लोगों का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 31 अगस्त। तो संयुक्त राष्ट्र ने अफ्रीकी मूल के लोगों द्वारा किए गए असीम योगदान को पहचान देने के लिए 31 अगस्त को अफ्रीकी मूल के लोगों का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया है। यूएन महासभा ने दिसंबर 2020 में इस अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाने के लिए एक प्रस्ताव पारित किया था। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अगस्त 2021 के आरंभ में अफ्रीकी मूल के लोगों के लिए संयुक्त राष्ट्र का एक स्थायी फोरम यानी मंच स्थापित किया था। इसमें 10 सदस्यों वाली एक परामर्शकारी संस्था जिनेवा स्थित यूएन मानव अधिकार परिषद के साथ मिलकर काम करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 29 अगस्त 2021 को किस देश के साथ आयोजित पहले नौसैनिक अभ्यास में भारत का प्रतिनिधित्व आईएनएस तबर ने किया था? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, अल्जीरिया। तो भारतीय और अल्जीरियाई नौसेनाओं ने 29 अगस्त 2021 को अल्जीरिया के तट पर अपना पहला नौसैनिक अभ्यास किया। यह अभ्यास दो देशों के बीच बढ़े हुए समुद्री सहयोग को दर्शाता है। इंडिया को रिप्रेजेंट किया है आईएनएस तबर ने, वहीं अल्जीरिया को रिप्रेजेंट किया है नौसैनिक जहाज एएनएस इजेगर। इस नौसैनिक अभ्यास ने दोनों नौसेनाओं के लिए आपसी संचालन की अवधारणा को समझने, अंतर संचालनीयता बढ़ाने और भविष्य की बातचीत और सहयोग बढ़ाने की संभावना को खोल दिया। अफ्रीकी संघ का सदस्य होने के नाते अल्जीरिया सुरक्षा परिषद में स्थायी सीट के लिए भारत की उम्मीदवारी का समर्थन करता है। बात करें यहाँ पर अल्जीरिया की, तो इसकी कैपिटल है अल्जीयर्स, करेंसी अल्जीरियन दिनार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस देश ने Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation BIMSTEC के कृषि विशेषज्ञों की आठवीं बैठक की मेजबानी की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, भारत। तो भारत ने बिम्स्टेक के एग्रीकल्चर एक्सपर्ट्स की आठवीं बैठक की मेजबानी की। अध्यक्ष ने संयुक्त राष्ट्रीय खाद्य प्रणाली शिखर सम्मेलन यानी यूएन फूड सिस्टम समिट 2021 और विश्व स्तर पर कृषि और खाद्य प्रणालियों में हो रहे परिवर्तनों पर प्रकाश डाला। बिम्स्टेक की स्थापना 1997 में की गई थी। प्रारंभ में छह क्षेत्रों व्यापार, प्रौद्योगिकी, ऊर्जा, परिवहन, पर्यटन और मत्स्य पालन को क्षेत्रीय सहयोग के लिए शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विश्व नारियल दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 2 सितंबर। तो 2 सितंबर को एशियाई और प्रशांत नारियल समुदाय यानी Asian and Pacific coconut community APCC द्वारा विश्व नारियल दिवस के रूप में नामित किया गया है। एपीसीसी का मुख्यालय जकार्ता इंडोनेशिया में है। 2 सितंबर एपीसीसी का स्थापना दिवस भी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मैसना मीराबा किस खेल से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, बैडमिंटन। तो भारत के मैसना मीराबा ने Yonex Latvia international future series badminton tournament में चैंपियन बनकर इतिहास रच दिया। चार दिवसीय टूर्नामेंट का आयोजन लातवियाई बैडमिंटन फेडरेशन द्वारा बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन BWF के सहयोग से किया गया था। यह तस्वीर में देखिए, 18 वर्षीय मीराबा ने अपने पहले सीनियर अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट में खिताब जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, बुद्धदेव गुहा जिनका हाल ही में निधन हो गया, वे एक प्रसिद्ध डैश थे। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, लेखक। तो प्रसिद्ध बंगाली लेखक बुद्धदेव गुहा, जिन्होंने मधुकरी सहित कई लोकप्रिय पुस्तकें लिखी, का हाल ही में निधन हो गया। लेखक का 85 वर्ष की आयु में निधन हो गया। उन्होंने आनंद पुरस्कार और शरद पुरस्कार सहित कई पुरस्कार जीते थे। बंगाली साहित्य के लेखक ने कोयल, कोजागर, मधुकारी, जंगल महल आदि उल्लेखनीय पुस्तकें लिखी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सिंह राज अधाना ने टोक्यो पैरालंपिक में किस स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, 10 मीटर एयर पिस्टल। तो सिंह राज अधाना ने SH1 वर्ग में पुरुषों के 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में कांस्य पदक जीता है। उनके दादा स्वर्गीय सूबेदार मेजर सुमेरा राम अधाना द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटिश भारतीय सेना के अनुभवी थे। वह भारतीय विशिष्ट सेवा पदक और सैन्य क्रॉस के विजेता भी थे। जबकि महिलाओं की 10 metre air pistol SH1 final में भारत की रुबीना फ्रांसिस सातवें स्थान पर रही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में नई औद्योगिक नीति के तहत औद्योगिक विकास के लिए एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, जम्मू और कश्मीर। तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जम्मू कश्मीर में नई केंद्रीय क्षेत्र योजना के तहत इकाइयों के पंजीकरण के लिए एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है। जम्मू और कश्मीर के लिए नई औद्योगिक नीति पचास हजार करोड़ रुपए से अधिक के निवेश को आकर्षित करेगी और इसके तहत क्षेत्र का सर्वांगीण विकास होगा। न्यू सेंट्रल सेक्टर स्कीम 2021 के तहत इस नए पोर्टल के लॉन्च होने से औद्योगिक क्षेत्र को चौबीस हजार करोड़ रुपए से अधिक का लाभ होने का अनुमान है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो बांग्लादेश की डॉक्टर फिरदौसी कादरी को रमन मैग्सेसे अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। टोक्यो ओलंपिक्स में men high jump T sixty three event में सिल्वर हासिल किया है मरियप्पन थंगावेलू ने। पहला international day for people of African descent 31 अगस्त को मनाया गया। इंडिया और अल्जीरिया के बीच फर्स्ट एवर नेवल एक्सरसाइज आयोजित किया गया। बिम्स्टेक के एग्रीकल्चर एक्सपर्ट्स की एट्थ मीटिंग इंडिया ने होस्ट की है। वर्ल्ड कोकोनट डे 2 सितंबर को मनाया जाता है। मैसना मीराबा बैडमिंटन से जुड़े हुए हैं। बंगाली ऑथर बुद्धदेव गुहा का हाल ही में निधन हो गया।
सिंगराज अधाना ने 10 मीटर एयर पिस्टल में ब्रॉन्ज हासिल किया और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए वेब पोर्टल जम्मू और कश्मीर ने लॉन्च किया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, अफ्रीकी मूल के लोगों का पहला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, किस देश की वैक्सीन वैज्ञानिक डॉक्टर फिरदौसी कादरी ने प्रतिष्ठित रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 जीता है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.